नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों बात करने वाले हैं जिस तरीके से फिलहाल में जो है ये इवेंट आपको ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है, उस इवेंट के बाद में जो है किस तरीके के चेंजेस हमें बाजार के अंदर देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों इवेंट क्या है सबसे पहले तो उसे ही समझ लीजिएगा। इवेंट ये है कि जिस तरीके से आप जानते थे कि अमेरिकन राष्ट्रपति का इलेक्शन का सबसे बड़ा मुद्दा जो है पूरे संसार के अंदर गहराया हुआ था, अब वो सोल्व होता हुआ नजर आया और जो बाइडन जो है आखिरकार अमेरिकी राष्ट्रपति बने और उसके बाद में अब बाजार को क्या दिशा और दशा मिलने वाली है उसके बारे में विचार करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों मैं आपसे बात करने वाला हूं तीन ऐसे सेक्टर्स के बारे में जिनके अंदर जो है तूफानी तेज़ी देखने को मिल सकती है और वो ये सिर्फ एक संकेत ही कहे, कहे जा सकते हैं, क्योंकि पूरा शोर हम लोग कभी भी नहीं हो सकते बाजार को देखते हुए, क्योंकि दोस्तों जिस तरीके से फिलहाल में इन सेक्टर्स के अंदर हम लोगों को रैली बनती हुई नजर आई है तो कहीं ना कहीं जो है ये रैली आगे तक भी जारी रहने की संभावना है। और हम ये भी बात करने वाले हैं कि ये ये जो रैली बनी है इन सारे शेयर्स के अंदर, तो इनका सीधा क्या संबंध है यूएस मार्केट के साथ में या फिर और ग्लोबली जो है किस तरीके से ये इंटरकनेक्ट हैं। तो अगर जो हम इनका रिलेशन पता करने में, फाइंड आउट करने में जो है सफल हो गए तो फिर जो है हम ईजिली जो है इनको पकड़कर जो है काफ़ी अच्छा रिटर्न जो है कमा सकते हैं। बहरहाल दोस्तों बात करते हैं निफ्टी की, तो लगभग बारह हज़ार दो सौ तिरसठ के आसपास आपको दिखाई दे रही है। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि वैसे तो निफ्टी हंड्रेड के अंदर सौ शेयर्स होते हैं और कुछ ना कुछ जो है परसेंटेज जो है ये अपना अपना रखते हैं, योगदान रखते हैं। निफ्टी फिफ्टी की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं तो निफ्टी फिफ्टी के अंदर जो है फिफ्टी पचास ऐसे शेयर्स हैं जिनको ये मिलाकर ये इंडेक्स बनाया गया है और निफ्टी फिफ्टी के अंदर वही शेयर्स शामिल किए गए हैं जो बहुत ही अट्रैक्टिव प्राइस वैल्यू रखते हैं। फंडामेंटली अगर उन कंपनियों की बात की जाए तो उनके अंदर जो है बहुत सारी चीज़ें आपको अलग होती हुई दिखाई देती हैं। फिलहाल में बात करें तो लगभग जो है निफ्टी फिफ्टी के पचास शेयर्स के अंदर धूम मची हुई है। इंडेक्स में जो है वही शेयर शामिल हैं जो फिलहाल में अभी अगर, अगर प्रेजेंट टाइम की बात करें, क्योंकि निफ्टी लगभग जब जिस तरीके से कोरोना वायरस के टाइम में लगभग सात हज़ार पाँच सौ के आसपास तक चला गया था, उसके बाद से लेकर अब तक की जो रिकवरी हुई है, तो आप अगर उन शेयर्स का डेटा उठाकर देखेंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा कि कितने बेहतरीन रिटर्न जो हैं अब तक उन स्टॉक्स ने हम लोगों को कमा के दिए हैं। फिलहाल दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि कुछ ना कुछ जो है बाजार के अंदर चेंजेस समय समय पर हम लोगों को देखने को मिलते रहे हैं, चाहे वो दो हज़ार आठ का क्राइसिस ही क्यों ना हो, चाहे वो दो हज़ार बीस की ये घटना क्यों ना हो। फिलहाल में जो है जिस तरीके से घटना हुई, उस घटना के बाद में बाजार ने रिकवर किया, तो अब आगे किस तरीके का रुझान जो है हम लोगों को देखने को मिलने वाला है। दोस्तों पहले ही बाजार के दिग्गज, जब बाजार गिरा भी नहीं था, मैं बात करने वाला हूं जनवरी दो हज़ार बीस की, जब बाजार गिरा भी नहीं था तो पहले ही जो है चौदह हज़ार का आकलन जो है निफ्टी के अंदर किया करते थे कि निफ्टी को जो है चौदह हज़ार तक जाने से कोई नहीं रोक सकता। फिर उसके बाद में कोरोना वायरस की समस्या के कारण जो है बाजार के अंदर इतनी भयंकर गिरावट हुई कि सात हज़ार तक ये जब निफ्टी जा पहुंचा, उसके बाद जो है उन्होंने सोचना और समझना बिल्कुल बंद कर दिया। उन्हें ये समझ में नहीं आ रहा था कि मार्केट जो है अब कहाँ जाएगा या कितने सालों के अंदर जो है रिकवर होगा, क्या स्थिति बनती हुई नज़र आएगी। बट दोस्तों निफ्टी ने तो बात करें तो टोटल मार्केट ने ही अगर बात करें mid cap, small cap, large cap, पूरी रिकवरी जितनी जान लगानी थी उतनी जान लगा दी और मार्केट को वहीं ले जाकर खड़ा कर दिया जहां से मार्केट गिरा था। दोस्तों ये एक अचंभा ही है, अगर आप इस चीज़ को ऑब्जर्व करेंगे तो आप खुद अंदाज़ा लगा लेंगे कि मार्केट जहां से गिरा वहां पे आकर पहुंच गया है, अब क्या होगा। अब जिन लोगों ने नीचे माल खरीदा, क्या माल यहाँ बेचकर निकल जाएं या फिर होल्ड करें, या फिर आगे किस तरीके के जो है रुझान हम लोगों को देखने को मिल सकते हैं। फिलहाल में एक इवेंट आ गया अमेरिकी राष्ट्रपति का। आप जानते हैं कि हर चार साल के अंदर जो है जिस तरीके से इलेक्शन का मुद्दा अपनी इंडिया के अंदर भी आता है और ग्लोबली जिस तरीके से प्रमुख कंट्री हैं उनके अंदर देखने को मिलता है, तो फिर जो है सीधे सीधे भारत की इकोनॉमी भी प्रभावित होती है। अब जिस तरीके से आप जानते हैं कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप जो थे वो कहीं ना कहीं जो है एंटी थे चाइना के, तो चाइना ट्रेड वार का मुद्दा भी काफ़ी चर्चाओं में रहा है। तो अगर चाइना ट्रेड वार की वजह से भी जो है काफ़ी मार्केट ने जो है ऊपर नीचे जो है जिस तरीके के परिणाम हम लोगों को देखने को मिले हैं, तो क्या वे सोल्व होते हुए नजर आएंगे? क्या चाइना के साथ में जो बाइडन की बॉन्डिंग जो है फिर दोबारा से अच्छी होने वाली है? तो ये तो खैर फ्यूचर की बातें हैं, क्योंकि जब भी कोई प्रेसिडेंट जो है ऐसी सीट पर बैठता है तो उसे बहुत सारे ऐसे टफ डिसीजन लेने पड़ते हैं, उसके बाद में ही वो डिसाइड कर सकता है कि किस तरीके के इकोनॉमी हालात जो है आगे को देखने को हमको मिलेंगे। फिलहाल दोस्तों मार्केट अभी उठ चुका है, पूरा रिकवर हो चुका है। हम बात करने वाले हैं तीन ऐसे सेक्टर्स के बारे में जिनके अंदर जो है तूफानी तेजी आपको मिलने वाली है। दोस्तों बात करते हैं पहले सेक्टर के बारे में, तो एक ये सेक्टर है हमारा आईटी सेक्टर। दोस्तों आप जानते हैं कि जिस तरीके से फिलहाल में अगर आईटी सेक्टर के शेयर्स के अंदर ही आप जो है आकलन करने की कोशिश करेंगे तो आपको तूफानी रैली जो है आईटी सेक्टर के अंदर देखने को मिली, क्योंकि आप जानते ही हैं कि जितनी भी आईटी कंपनियां हैं, अगर मोस्ट ऑफ देम जो फेमस कंपनियां हैं अगर उनकी बात करें तो उनका मेन बिजनेस जो है वो वर्ल्ड के बहुत सारे कंट्रीज़ हैं उनके साथ में इंटरकनेक्ट है। अब जब दूसरे देशों के साथ में बिजनेस कनेक्ट है तो कहीं ना कहीं जो है आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दूसरे देश से जो रेवेन्यू रेवेन्यू हमारे यहाँ आएगा, तो अगर कोई चेंजेस देखने को मिलेंगे तो सबसे पहले तो हमें आईटी सेक्टर के अंदर देखने को मिलेंगे, यानी कि बिजनेस में जो है बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है, इंप्रूवमेंट देखने को मिल सकती है। आप ये चीज़ समझ नहीं पाएंगे कि जितनी बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जो इंडिया के अंदर हैं और उनका बिजनेस जो है फ़िलहाल में यूएस, कनाडा, ब्राज़ील, जर्मनी, कितने ऐसे देश हैं जिनके अंदर जो है उनका बिजनेस चल रहा है। तो कहीं ना कहीं जो है आईटी सेक्टर को सबसे पहले बूस्टर डोज मिलने वाला है। दोस्तों बात करने वाले हैं आईटी सेक्टर्स के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट स्टॉक्स के बारे में, उनमें किस तरीके की रैली जो है हम लोगों को देखने को मिल सकती है। दोस्तों बात करते हैं आईटी सेक्टर के बेहतरीन स्टॉक्स के बारे में, टीसीएस के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि ये स्टॉक्स जो है लगभग दो तीन महीने पहले की बात करें तो ये दो हज़ार के आसपास आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देता था और वहां से लेके अब तक जो है कितनी भयंकर रिकवरी स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को देखने को मिल चुकी है। इस समय सत्ताईस सौ के आसपास कारोबार कर रहा है और अगर थोड़ा सा पीछे चलें, लगभग हम बात कर लेते हैं बारह अक्टूबर के आसपास, यानी कि ये स्टॉक्स हुआ करता था लगभग अट्ठाईस सौ तीस, चालीस, पचास रुपए के आसपास ये स्टॉक्स हुआ करता था और इतनी भयंकर तेज़ी जो है इस स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को देखने को मिली है। तो रैली बनती हुई नजर आई है। लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस से ये शेयर जो है काफ़ी अच्छा माना जाता है। डिविडेंड प्रोफाइल भी काफ़ी बेहतरीन है। दोस्तों डिविडेंड से तो आप समझ ही गए होंगे कि कंपनी को जितना प्रॉफिट होता है उस प्रॉफिट में से कुछ पार्ट जो है वो अपने निवेशकों को प्रोवाइड कराती है। तो अगर साथ के साथ में आप रिटर्न भी आपको मिल रहे हो और साथ में डिविडेंड भी जो है कंपनी आपको प्रोवाइड करा रही हो तो इससे बढ़िया कोई बात ही नहीं होती है। फिलहाल में दोस्तों सत्ताईस सौ के आसपास ये ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस से ये स्टॉक्स जो है हम लोगों को काफ़ी अच्छा लगता है। एक बार भी आप जो है इसे ऑब्जर्व कर सकते हैं। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न हमने आप पे ओपन किया हुआ है। लगातार जो है ट्रेड लाइन की अगर बात करें तो ऊपर की तरफ ही जो है स्टॉक्स हम लोगों को दिखाई दे रहा है। फिलहाल में जो है थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव तो हर शेयर के अंदर देखने को मिलता है, बट लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस के साथ में आप पोजीशन क्रिएट करते हैं तो आपको कोई भी कंपनी जो बेहतरीन है, जिस कंपनी का बिजनेस ग्लोबली फैला हुआ है, वो आपको अच्छा खासा पैसा कमा के दे सकती है। दोस्तों जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि यूएस प्रेसिडेंट बनने के बाद में जो है जितनी भी हमारी आईटी सेक्टर से रिलेटेड कंपनियां हैं, सारी कंपनियों को तो हम नहीं कह सकते, बट जो कंपनियां मेन मेन हैं उनके अंदर आपको काफ़ी चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो हमें ऐसा लगता है कि जिस तरीके की रैली पिछले पाँच दिनों के अंदर इस शेयर के अंदर बनती हुई नजर आई है, तो और भी हाई मोमेंटम इस शेयर के अंदर हमें लॉन्ग टर्म में देखने को मिल सकता है। फिलहाल ये स्टॉक्स हमें ठीक ठाक लगता है, आप भी जो है ऑब्जर्व कर सकते हैं, इसका डेटा जो है आप रीड कर सकते हैं। nse की साइट पर जाकर जो है आप इसके ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं स्टॉक्स के बारे में कि फंडामेंटली ये स्टॉक्स आपको किस तरीके का दिखाई दे रहा है। दोस्तों बात करते हैं दूसरे शेयर्स के बारे में। लॉन्ग टर्म से ये भी शेयर बहुत ही अच्छा माना जाता है। विप्रो कंपनी है, बेहतरीन फंडामेंटल्स स्टॉक्स के माने जाते हैं। फिलहाल में 348 के आसपास दिखाई दे रहा है। ऊपर के लेवल से गिरावट देखने को मिली थी, उस समय हम सब घबरा गए थे कि पता नहीं ये स्टॉक्स जो है और भी नीचे चला जाएगा या नहीं। बट दोस्तों वो कहते हैं ना कि जो मजबूत कंपनियां होती हैं, जिन कंपनियों के फंडामेंटल्स जो है बहुत ही अच्छे हैं, ग्लोबली बिजनेस फैला हुआ है, तो कहीं ना कहीं वे शेयर जो है दोबारा आपको जो है शॉर्ट टाइम में या फिर थोड़े कुछ दिनों के बाद जो है वापस वहीं पर रिकवर करते हुए नजर आते हैं। अब यही शेयर्स के साथ में जो है हम लोगों को देखने को मिल रहा है। 349 का हाई बनाया था फ्राइडे के सेशन में, वापस से रिकवरी करता हुआ नजर आ रहा है। पिछले पाँच दिनों की बात करें तो लगभग ये स्टॉक्स आपको एक ही रेंज के आसपास कारोबार करता हुआ नजर दिखाई दे रहा है। बट अभी फिलहाल में जो लास्ट टाइम का इसका जो क्लोजिंग दिखाई दी है वो थोड़ा सा जो है ऊपर की तरफ हाई मोमेंटम हमें शेयर के अंदर देखने को मिला है। पिछले छः महीनों में इतने कमाल के रिटर्न्स दिए हैं, लगभग 107% के पॉजिटिव रिटर्न्स जो है ये स्टॉक्स हम लोगों को दे चुका है। अब आगे पता नहीं कितने रिटर्न्स जो है शेयर से हम लोगों को देखने को मिलने वाले हैं। लॉन्ग टर्म से ये स्टॉक्स भी हम लोगों को ठीक लगता है, क्योंकि कंपनी जो है ज़्यादातर अभी फ़िलहाल में बात करें तो मॉडिफिकेशन कंपनी के अंदर चलता रहता है। ये शेयर गिरा था काफ़ी समय तक, एक ही प्राइस के आसपास मोमेंटम किया है, बट अब हम ये इस स्टॉक्स के अंदर अप ट्रेंड जो है फिलहाल में दिखाई दे रहा है। थोड़ा सा गिरावट जो है देखने को मिली थी, वापस से रिकवर करता हुआ धीरे धीरे करके नजर आ रहा है। दोस्तों लॉन्ग टर्म में शेयर जो है आपको काफ़ी कमाल के रिटर्न जो है कमा के दे सकता है।
दोस्तों IT sector में एक स्टॉक्स है HCl TECH, आप देख पा रहे हैं कि लगभग आठ सौ चौवन रुपये के आसपास कारोबार कर रहा है। इस शेयर के अंदर भी जो है रैली बनती हुई नजर आई है। पिछले पाँच दिनों के अंदर जो है एक उड़ान हमें इस शेयर के अंदर देखने को मिल रही है। फिलहाल बात करें तो लगभग नीचे के लेवल से लगभग चालीस इकतालीस रुपये के ऊपर आ चुका है। तो ये शेयर जो है काफ़ी अच्छा माना जाता है। वन मंथ के दौरान अगर बात करें तो स्टॉक्स के अंदर ऊपर के लेवल से गिरावट जरूर देखने को मिली है, पर बट मजबूत जो स्टॉक्स होते हैं उनके अंदर गिरावट होती है तो फिर वापस से वो बहुत जल्दी रिकवर करते हुए नजर आते हैं। पिछले छः महीनों के बारे में अगर बात करेंगे तो आप यकीन नहीं कर पाएंगे, लगभग पाँच सौ रुपये के लेवल से अभी फिलहाल में नौ सौ रुपये तक के लेवल स्टॉक्स ने टच कर लिए हैं। तो लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस से ये शेयर भी काफ़ी बेहतरीन माना जाता है। दोस्तों मैक्सिमम चार्ट अगर आप इसका ऑब्जर्व करेंगे तो आप खुद अंदाज़ा लगा लेंगे कि किस तरह की कंपनी की प्रोफाइल रही है। शेयर लगातार इंप्रूवमेंट करता हुआ हम लोगों को नजर आ रहा है। बात करते हैं दूसरे सेक्टर के बारे में तो मेटल सेक्टर जो है नंबर दो होगा, क्योंकि मेटल सेक्टर के अंदर भी जो है आपको चेंजेस देखने को जरूर मिलेंगे। दोस्तों आप जानते ही हैं कि मेटल सेक्टर हो गया, IT sector हो गया, ग्लोबली इंटरकनेक्ट हैं, विदेशों के साथ में जो है लगातार माल का सप्लाई आदान प्रदान लगातार चलता रहता है, तो आप जो है इनके बिजनेस को भी दरकिनार नहीं कर सकते। फिलहाल में कोविड की वजह से जिस तरीके से गिरावट हम लोगों को देखने को मिली थी, अब रिकवर करता हुआ मार्केट हम लोगों को नजर आ ही रहा है। तो अब चेंजेस देखने को अब आपको आगे मिलेंगे, क्योंकि अमेरिकी राष्ट्रपति जो है ये जानते हैं कि किस तरीके से कि, कौन से देश के साथ में किस तरीके के जो बिजनेस हैं वो अभी पिछले जो पाँच छः महीने के दौरान जो है प्रभावित हुए हैं उनको लगातार सुधारने के प्रयास करेंगे, तो आपको इस सेक्टर के अंदर भी रैली बनती हुई नजर आ सकती है। तो दोस्तों जिस तरीके से मेटल सेक्टर के अंदर आपको फ़र्क देखने को मिलेगा, इसी सिलसिले में बात करें टाटा स्टील के बारे में तो लगभग चार सौ चौबीस रुपये के आसपास करंट प्राइस दिखाई दे रहा है। पिछले एक महीने में तो इस स्टॉक्स के अंदर भयंकर तूफानी तेजी हम लोगों को पहले ही देखने को मिल चुकी है, लगभग तीन सौ अड़सठ रुपये के आसपास से अब अगर अगर बात करें तो चार सौ चौबीस रुपये तक के आसपास आपको दिखाई दिया है। अगर इसके इंट्राडे हाई की बात करें तो लगभग चार सौ बत्तीस रुपये के आसपास तक ये स्टॉक्स दिन के मूवमेंट में पहुंचता हुआ नजर आया था। पिछले छः महीनों की बात करें तो कोई शक नहीं है, ये शेयर जिस तरीके की गिरावट इस शेयर के अंदर हम लोगों को देखने को मिली है, लगभग ये शेयर अगर नीचे की बात करें तो ढाई सौ रुपये के आसपास आपको जाता हुआ दिखाई दिया, वापस ये पाँच सौ रुपये के आसपास बढ़ने की कोशिश कर रहा है। जहां से इस स्टॉक्स के अंदर आपको गिरावट देखने को मिली थी, अब ये उसी लेवल के आसपास तक जाने की कोशिश कर रहा है। पर ये स्टॉक्स जो है वहाँ पर जाएगा ज़रूर, क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं कि बिजनेस को जो है जिस तरीके से बूस्टर डोज लगातार मिल रहा है, कहीं ना कहीं जो है आगे आने वाले दिनों के अंदर इकोनॉमी और भी मजबूत होगी। फिलहाल में जो है ये शेयर आपको काफ़ी तेज़ दिखाई दे रहा होगा इस लेवल के आसपास, तो थोड़ी बहुत जो है गिरावट और जो है बढ़त आपको दिन के मोमेंट में देखने को मिलती रहती है, बट लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस से आपको ये स्टॉक्स जो है काफ़ी पैसे कमा के लॉन्ग टर्म में दे सकता है। बात करते हैं दोस्तों दूसरे स्टॉक्स के बारे में, जिंदल स्टील के बारे में दो सौ दस रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। बेहतरीन फंडामेंटल्स भी इस कंपनी के माने जाते हैं। पिछले छः महीनों की अगर बात करें तो ये शेयर मात्र जो है सौ रुपये के आसपास, सौ से भी नीचे मिला करता था और उसके बाद से लगभग जो है एक सौ चालीस परसेंट तक के पॉजिटिव रिटर्न जो है शेयर ने हम लोगों को कमा के दे दिए।
फिलहाल में आप यकीन नहीं कर पाएंगे कितनी भयंकर और तूफानी तेज़ी जो है स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को देखने को मिल चुकी है और सौ रुपये के नीचे कोई खरीदने को तैयार नहीं था और आज जो है सोच रहे हैं कि क्या अब हम इस शेयर को खरीद लें, क्या ये हमें आगे फ्यूचर में पैसा कमा के दे सकता है या नहीं। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें तो आपको जो है जब आप कंपनी के फंडामेंटल्स चेक करेंगे, कंपनी के बिजनेस प्रोफाइल पढ़ेंगे, कुछ इवेंट स्टॉक्स के अंदर लगातार होते रहते हैं, उनको देखने के बाद ही आपको पता चलेगा कि शेयर्स के अंदर होने वाला क्या है। क्योंकि आज शेयर्स का प्राइस कुछ और है, कल को कुछ और दिक्कत आती है तो शेयर्स गिर जाता है, बट अगर लगातार जो है कुछ ना कुछ जो है इंप्रूवमेंट देखने को मिलती रहती है। अब आप देखिए, आप शेयर्स जो है लगभग ईयर ऑन ईयर अगर बेसिस पे आप जो है रीड करते हैं तो आपको कुछ और मिलेंगे, अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर रीड करते हैं तो आपको कुछ और जो है उनके डेटा देखने को मिलेंगे। तो आपको सारे डेटा का आकलन निकालने के बाद में जो है किसी भी कंपनी के स्टॉक्स में अगर आप पैसा लगाते हैं तो आप ज़रूर पैसा कमा पाएंगे। फिलहाल बात करें तो शॉर्ट टर्म में ये स्टॉक्स हम लोगों को मजबूत दिखाई दे रहा है। ये स्टॉक्स जिस लेवल से इसके अंदर गिरावट देखने को मिली थी, इस लेवल को भी ये लॉन्ग टर्म में जरूर छूता हुआ नजर आना चाहिए। फिलहाल इसके लिए हमें थोड़ा सा इंतजार करना पड़ सकता है, लंबे समय के लिए हमें पैसा डाल के छोड़ना पड़ेगा, तब ये कंपनी जो है आपको काफ़ी अच्छे पैसे कमा के दे सकती है। फिलहाल दो सौ दस रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है, तो काफ़ी ठीक ठाक लेवल इस समय लग रहा है। दोस्तों बात करते हैं कौन सा ऐसा सेक्टर है जिसे और बूस्टर डोज मिलने की संभावना है, तो फार्मा सेक्टर है। फार्मा सेक्टर आपको और ऊपर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। दोस्तों आप जानते हैं कि कोरोना वायरस के टाइम में जो है इस सेक्टर से रिलेटेड सारे स्टॉक्स के अंदर ऐसा दम पड़ गया था कि वो रुकने का नीचे नाम ही नहीं ले रहे थे, क्योंकि काफ़ी समय से वे सारे शेयर्स जो है एक ही लेवल के आसपास कारोबार करता हुआ नजर आ रहे थे। और अब ये सेक्टर इस समय जो है नॉलेज में आ गया है, प्रकाश में आ गया है, तो कहीं ना कहीं जो है तूफानी तेजी इससे रिलेटेड सेक्टर के अंदर भी आपको मिलने वाली है। क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं कि जो फार्मा सेक्टर्स है इसका भी बिजनेस जो है ग्लोबली फैला हुआ है, वर्ल्ड के सारे देशों के साथ में इंटरकनेक्ट हैं ये, तो कहीं ना कहीं जो है इससे रिलेटेड कंपनियों को जो है सीधा सीधा फायदा मिलने वाला है। यूएस इलेक्शन का प्रभाव जो है बहुत सारे सेक्टर्स पे पड़ने वाला है, बट हमने यहाँ पे आपको तीन सेक्टर्स बताए हैं और उनके कुछ स्टॉक्स आपको बताए हैं, इनके अंदर जो है आपको चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, तो इससे रिलेटेड जो है स्टॉक्स हम आपके साथ में डिस्कस कर लेते हैं। बात करें दोस्तों cipla share के बारे में। दोस्तों आप जानते हैं कि फार्मा सेक्टर का बहुत ही बेहतरीन स्टॉक्स माना जाता है। पिछले छः महीनों के दौरान जो है इस शेयर्स ने काफ़ी दम भरा है, लगभग 570 के आसपास से लेकर अब तक की बात की जाए तो लगभग 30% से ज़्यादा रिटर्न जो है हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुके हैं। फिलहाल में हम पॉजिटिव इस शेयर्स के अंदर हैं। लॉन्ग टर्म व्यू की बात करें तो ये स्टॉक्स हम लोगों को आसमान छूता हुआ नजर आने वाला है। बात करें गिरावट की तो तीन सौ पचहत्तर रुपये से लेकर अब तक के काफ़ी सुहानी जर्नी जो है इसकी कही जा सकती है। अगर बात करें इसके मैक्सिमम चार्ट की तो किस तरीके का चार्ट पैटर्न शेयर के अंदर बनता हुआ नजर आ रहा है, तो दोस्तों हमें लगता है कि ये शेयर आपको इतने पैसे कमा के दे देगा कि आप जीवन भर सोच नहीं पाएंगे। बट ये शेयर ऐसा नहीं है कि आपको जो है तेज़ी के साथ में आपको इसके अंदर मूवमेंट होता हुआ नजर आता हो। ये शेयर जाएगा ऊपर ही, पर थोड़ा थोड़ा रिकवर करता हुआ हल्का हल्का जो है इसकी चाल जो है बनती हुई नजर आती है।
तो समय थोड़ा सा लग सकता है, बट आपको वेट एंड वॉच जो है इस शेयर्स के लिए करना पड़ेगा। थोड़ा इंतजार करेंगे तो आपको ज़रूर मुनाफा होगा। बात करें दोस्तों अगले शेयर के बारे में तो सन फार्मा हमारी एक ऐसी कंपनी है जो लॉन्ग टर्म में आपको बहुत सारे पैसे कमा के दे सकती है। हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि कोरोना वायरस के टाइम में जिस हिसाब से जो है शेयर के अंदर गिरावट देखी गई, तीन सौ चौबीस रुपये के आसपास ये स्टॉक्स आपको मिल रहा था और वहाँ से लेकर अब तक अगर पाँच सौ रुपये की बात करें तो काफ़ी बेहतरीन रिटर्न जो है स्टॉक्स ने हम लोगों को दे दिए हैं। फिलहाल अगर बात करें तो एक कंसोलिडेशंस का मूड स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को लगातार बनता हुआ नजर आता है। लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस से अगर स्टॉक्स के बारे में आप पढ़ने की कोशिश करेंगे तो ये स्टॉक्स जो है धीरे धीरे करके आपको रिकवरी करता हुआ नजर आ रहा है। फिलहाल जिस लेवल से इसके अंदर गिरावट हुई थी उस लेवल से जो है तो ये काफ़ी ऊपर आ चुका है। तो लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस से ये शेयर्स जो है आपको लगभग बात करें तो 2015 के प्राइस टारगेट भी आपको ब्रेक करता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि आप जानते हैं कि ग्लोबली जिस तरीके से इंटरकनेक्ट हैं ये सारे शेयर्स। तो दोस्तों ओवरऑल कंक्लूजन यही निकल के आता है कि जिस तरीके से हमने आपको तीन सेक्टर्स बताए हैं और इन तीन सेक्टर्स के अंदर किस तरह की रैली बनेगी ये तो देखने वाली बात ही होगी। दोस्तों आप जानते हैं कि आईटी सेक्टर्स के अंदर फिलहाल पहले से ही रैली बनती हुई नजर आ रही, तो ये हमें वेल एंड गुड लग रहा है। और अगर बात करें मेटल सेक्टर के अंदर तो इसके अंदर भी हमें तूफानी तेजी देखने को मिल रही है, ये भी हमें काफ़ी ठीक ठाक लग रहा है। बात करें फार्मा सेक्टर के अंदर तो ये पहले से ही रिकवर्ड है, क्योंकि कोरोना वायरस का सबसे बड़ा फ़ायदा जो है इस सेक्टर को मिलता हुआ नजर आ रहा है। तो अभी फिलहाल में कोरोना वायरस तो खत्म हो नहीं रहा है, तो और भी आगे जो है इसके स्टॉक्स जो है जाते हुए नजर आ सकते हैं। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल SBSTRIBE करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.